Hello everyone, welcome back to my channel, this is Mohan Rajwade. So friends, आप लोगों के लिए एक और लर्निंग वीडियो, और इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे ऑप्शन चेन के ऊपर। देखिए, कल है वीकली एक्सपायरी, ओके, और वीकली एक्सपायरी के दिन जैसे मैंने आप लोगों को शेयर किया था अभी technical एनालिसिस वीडियो में कि मार्केट हमारा ऑलरेडी बहुत ऊपर है, ओके। अगर आप यहाँ देखें तो हमारा मार्केट SGX Nifty 186 point है, ओके। और जो मैं यूएस का डेटा बोला था, इन्फ्लेशन डेटा, ये इस बार घट के आया है। पिछले बार 9.1 समथिंग था, ओके, और इस बार आया है 8.5, और इस वजह से मार्केट काफ़ी पॉजिटिव है, ऊपर है, ओके। तो ये हायर एंड में ही अगर क्लोजिंग रहता है, आपको ध्यान ये रखना है कि अगर हमारा SGX Nifty कल मॉर्निंग में मतलब 8 बजे 8:30 बजे तक 17,730 के ऊपर ही रहता है, जहाँ ये क्लोज कर रहा है, या 700 के ऊपर ही रहता है, तब भी मार्केट हमारा गैप अप ओपन होगा और ये जहां पर रहेगा उसी आसपास हमारा मार्केट ओपन होगा। इसका मतलब हमारा मार्केट जितना SGX Nifty point ऊपर रहेगा उतना पॉइंट हमारा निफ्टी ऊपर ओपन होगा, ठीक है। तो निफ्टी में चांस थोड़ा कम मिलेगा, लेकिन बैंक निफ्टी थोड़ा आपको चांस दे सकता है, ओके। तो मैं ये वीडियो आप लोगों को ट्रेड करने के लिए मॉर्निंग में एक आइडिया शेयर करने के लिए बना रहा हूँ, इसे आप समझिए कैसे हम लोग ट्रेड बना सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए, अगर आप देखें तो कल भी हम लोगों ने देखा था कि पुट हैवी शॉर्ट हो रहा था, ओके, और कल भी अनवाइंडिंग था और आज भी हमें कहीं अनवाइंडिंग दिख रहा है। हालांकि ATM के प्राइस के आसपास चूंकि मार्केट हाई नहीं बना है तो यहाँ पर थोड़ा सा सेल जरूर हुआ है इधर, राइट, थोड़ा शॉर्ट जरूर हुआ है, लेकिन हाईएस्ट डेटा कहाँ है? हाईएस्ट अगर ऑप्शन सेल है कॉल साइड तो है 38,500। अगर निफ्टी मान लो 150 पॉइंट ऊपर ओपन होता है तो बैंक निफ्टी भी लगभग 300 पॉइंट या 250 पॉइंट आसपास ओपन होना चाहिए। लेकिन अगर इतना ओपन हो जाएगा तो चांस हमें नहीं मिलेगा। बट आप ध्यान रखिए कि प्री ओपनिंग सेशन में अगर बैंक निफ्टी 200 पॉइंट आसपास ही ओपन होता है तो आपको चांस मिलेगा। आपको क्या करना चाहिए ध्यान रखिए, आप मॉर्निंग में 38,400, 38,500 का स्ट्राइक प्राइस ओपन कर लीजिएगा और पुट की तरफ, ठीक है, जिसका प्रीमियम अभी 300 है या 240 है, ये सब स्ट्राइक प्राइस आप ओपन करके रखिएगा, इसी में आपको ट्रेड मिलने वाला है। लॉजिक क्या है समझिए कि अगर मार्केट इसके ऊपर ओपन होता है, राइट, अगर मैं आपको Sensibull का डेटा दिखाऊं यहाँ पर देखिए तो थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छे से समझ में आपको आएगा। निफ्टी में थोड़ा सा चार्ट बहुत अच्छा क्लियर नहीं है, लेकिन वहाँ भी डिस्कशन करेंगे। देखिए अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा शॉर्ट हुआ है आज 249% ऊपर, मतलब 250% ऊपर प्लस हुआ है, मतलब इतना पुट शॉर्ट हुआ है, राइट। कौन से स्ट्राइक में? 38,300 में। कहीं कहीं शॉर्ट हुआ है 124% ऊपर है, 100% ऊपर है, कौन सा? 38,500, 38,400 भी स्ट्राइक शॉर्ट हुआ है, राइट। लेकिन ये क्वांटिटी बहुत कम है, तो अगर हमें चांस मिलेगा तो इसी स्ट्राइक में चांस मिलेगा। तो मार्केट क्या कर सकता है, ध्यान रखिए कि अगर बैंक निफ्टी का जो सेटलमेंट प्राइस है वो है 38,287, राइट। अगर ये 500 के बिलो प्री ओपनिंग सेशन में सेटल होता है, 38,500 के बिलो 490, 480 आसपास सेटल होता है, तो आपको एक चांस मिलने वाला है। जैसे इस पॉइंट के ऊपर ब्रेकआउट होगा, जितने लोग ये शॉर्ट करके रखे हैं, राइट, 38,500, जितने लोगों का ये शॉर्ट का पोजीशन होगा, जिसका लास्ट ट्रेडिंग प्राइस 100 रुपीज़ है, 102, हो सकता है और भी ऊपर में शॉर्ट हुआ हो, तो ये सब लोग अपना पोजीशन को कट करना सोचेंगे, कट करने के लिए सोचेंगे और मार्केट यहाँ से और भी ऊपर जाने वाला है। ओके, तो 38,500 प्राइस जैसे निकलता है, इमीडिएट आपको इस प्रीमियम को शॉर्ट करना पड़ेगा। अगर आपको ट्रेड लेना है, अगर ऑप्शन सेल करते हैं तो कौन से प्रीमियम को, 38,500 का स्ट्राइक को, जिसका प्रीमियम एटलीस्ट यहाँ पर 150 या 160 के आसपास आपको मॉर्निंग में मिलना चाहिए, ठीक है। अगर ये 200 आसपास ओपन होता है तो ओके, तो ये लगभग 150 160 के आसपास मिल जाएगा। तो जैसे प्राइस 500 के ऊपर निकलता है, आप इसमें शॉर्ट कर दें। आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए 30 से लेके 40 पॉइंट का, राइट। ये स्टॉप लॉस के साथ इसमें ट्रेड कर सकते हैं आप। चूंकि ये प्रीमियम जीरो होने वाला है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर मार्केट 38,500 के ऊपर ओपन होता है तो फिर मार्केट कंटिन्यू में ऊपर चले जाएगा और टॉप के रेंज में रेजिस्टेंस मिलेगा। कहाँ? 38,900, 38,900, 38,800 आसपास रेजिस्टेंस मिलेगा। तो मार्केट जाके रुकना चाहेगा 38,500 के आसपास। इसका लॉजिक क्या है कि ऊपर में रेजिस्टेंस है, नीचे अब ऑलरेडी सपोर्ट बन जाएगा और इतना ऊपर जाने के बाद फिर से और नया ट्रेड आए इसकी संभावना थोड़ा कम हो जाएगा। तो एटलीस्ट ये रुक जाएगा लगभग 12, 12:30, 1 बजे के आसपास तक का, ठीक है। तो इतना बजे तक अगर मार्केट रुक गया तो भी हमें एक अच्छा पैसा मिल जाएगा। तो दिमाग क्या लगाना है, मतलब सोचना क्या है कि जैसे मार्केट 38,500 के ऊपर जाता है, 38,500 का ही पुट आपको सेल करना चाहिए। जैसे ऊपर जाता है शॉर्ट करिए, price Action पैटर्न बन के जाता है, वेल एंड गुड। या जैसे इस प्राइस को निकलता है आप इमीडिएट शॉर्ट कर सकते हैं, 30-40 पॉइंट का आप इमीडिएट एसएल रख लीजिएगा। और जब तक ये जा रहा है जाने दीजिए। सपोज करो आपने 150 का प्रीमियम को शॉर्ट किया, अभी ऊपर चला गया, तो अब इसका प्रीमियम आ गया कितना, 100 रुपीज। आप एसएल ट्रेल करके ले आओ कॉस्ट टू कॉस्ट में, ठीक है। और अगर मार्केट और ऊपर जा रहा है तो अब इसका प्रीमियम कितना आ गया, मान लीजिए कि 80 रुपये आ गया या 90 रुपये आ गया। तो प्रॉफिट बुकिंग न करके ऊपर में कोई 50 रुपया या 60 रुपया वाला प्रीमियम, जिस समय ये प्रीमियम 80-90 रुपये रहे उस समय 50 से 60 रुपये का कॉल को सेल करना चाहिए, ठीक है। क्योंकि जब तक ये 80-90 रुपये तक आएगा, आपका जो स्पॉट है वो स्पॉट जा चुका होगा 38,700 के आसपास, राइट। ये मैं उस कंडीशन की बात कर रहा हूँ कि मार्केट गैप अप रहता है तब।
ओके, मार्केट गैप अप रहता है तभी की कंडीशन में बात कर रहा हूँ। अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो जाता है तो फिर मैटर अलग है और गैप डाउन की संभावना तो दिख नहीं रहा है, या खुल के डायरेक्ट नीचे आ जाता है। देखिए अगर मार्केट खुल के ऊपर जा रहा है तभी आप यहाँ पर शॉर्ट करें, एक दो मिनट में आपको पता चल जाता है, या अगर आप थोड़ा प्रैक्टिस है, आपका प्रैक्टिस है तो 30-40 सेकंड में भी पता चल जाता है कि मार्केट का मूवमेंट कैसे आ रहा है। जनरली गैप अप ओपन होने के समय क्या होता है, पहले मिनट का कैंडल थोड़ा सा नीचे मारता है, इसके बाद सेम कैंडल हैमर बन जाता है और कंटिन्यू ऊपर जाता है। तो थोड़ा सा अगर आपका प्रैक्टिस है तो इसमें आप ट्रेड कर सकते हैं, ठीक। अपना स्टॉप लॉस जरूर ध्यान रखिएगा, 30-40 पॉइंट का पहला स्टॉप लॉस होना चाहिए। अगर मार्केट कंटिन्यू ऊपर मूवमेंट करता है, जब ये 80-90 रुपए के आसपास रह जाएगा, जो पुट शॉर्ट किए हैं उसे आप अगेन ऊपर का 50 से 60 रुपए का प्रीमियम को अगेन सेल कर दें। मैं इस प्रीमियम को सेल करने के लिए क्यों बोल रहा हूँ कि अगर मान लीजिए मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आएगा तो ये बहुत जल्दी गिरेगा, बहुत ही जल्दी गिरेगा और ये स्ट्राइक मिलेगा, मतलब ये प्रीमियम मिलेगा, वो स्ट्राइक रहेगा 39,000 के आसपास, 39,000 या फिर 38,900 का स्ट्राइक में मिलेगा ए प्रीमियम, ठीक है। तो ये प्रीमियम इमीडिएट शॉर्ट करें। अगर मान लीजिए थोड़ा मार्केट रेस्ट लेता है या थोड़ा रुकता है तो ये सबसे फास्ट गिरेगा इसका प्रीमियम और थोड़ा बहुत ये भी डीके होता रहेगा। एक समय ऐसे आएगा कि आधा घंटा एक घंटा रुक गया तो ये ज़्यादा गिर जाएगा, ये लगभग 70 के आसपास आ जाएगा या 75 के आसपास आ जाएगा और ये गिर के 40 के आसपास आ जाएगा, इतना फास्ट गिरेगा। ओके, एक्सपायरी के दिन में प्रीमियम इसी तरीके से गिरते हैं। आशा करता हूँ यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अब मान लीजिए कि मार्केट कंटिन्यू में मूवमेंट दे रहा है तो एक गिर के कहाँ आ जाएगा, एक गिर के आपका 60 या 50 के आसपास आ जाएगा, 40 के आसपास आ जाएगा और ये बढ़ेगा कितना, ये बढ़ेगा 70 से लेके 75 के आसपास, राइट। तो जो आप यहाँ पर शॉर्ट करें इसका आप 80 में एसएल डाल दें, राइट। और लोअर साइड में जब ए प्रीमियम आ जाए तो आप ऑलरेडी आपने शॉर्ट करके रखा है, आप जो कॉस्ट है वही आप एसएल को मेंटेन रखें। एक समय ऐसा आएगा अगर मान लीजिए 1 बजे तक मार्केट रुक गया तो आपको बहुत ही हैंडसम प्रॉफिट मिल चुका होगा और जब इसका प्रीमियम 20 रुपये या इसका प्रीमियम 20-30 रुपए के आसपास आ जाए, ठीक है, 40 रुपए के आसपास आ जाए तो आप पोजीशन क्लोज कर लीजिए। इस टाइप का लॉजिक बनेगा कल मॉर्निंग में ट्रेड करने के लिए अगर मार्केट गैप अप खुलता है तो। निफ्टी में थोड़ा चांस मुझे कम दिखता है और अगर मैं निफ्टी का डेटा देखूँ तो निफ्टी का डेटा थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। ओके, और चलिए निफ्टी में आ जाते हैं पहले। देखिए निफ्टी में इस तरीके का कोई स्ट्रॉन्ग चार्ट हमें नजर नहीं आ रहा है। ओके, देखिए चूंकि 17,600 के ऊपर ऑलरेडी ओपन होगा, लगभग ये 700 के आसपास ओपन होगा और 700 के आसपास देखिए निफ्टी में प्रीमियम बहुत कम मिलेगा, लगभग ये प्रीमियम रहेगा आपका 60 रुपए के आसपास या 50 रुपए के आसपास। तो इसे एडजस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो कल अगर कोई ट्रेड अच्छा मिलने वाला है हमें तो मिलने वाला है बैंक निफ्टी की तरफ से। और जिस तरीके से बैंक निफ्टी में अनवाइंडिंग दिखा है, निफ्टी में उस तरीके का अनवाइंडिंग नहीं दिखा है। तो जितना क्लियर डेटा आपका बैंक निफ्टी का दिख रहा है उतना क्लियर डेटा निफ्टी का नहीं है। ओके, तो हम लोग कल प्रीफर करेंगे ट्रेड करने के लिए बैंक निफ्टी में। ओके, तो फ्रेंड्स इस वीडियो में यहीं तक। आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।